आप सभी का बहुत दोस्वागत है ना ट्रेडिंग और आपका दोस्त नीरज और दोस्तों आज हम फिर से बैंक निफ्टी के अनलिसेज लाए हैं जो की रहेगी कल के सहसन यह थर्ड ऑफ सेक्टेमबर 2020 के लिए और आज है सेकेंट ऑफ सेक्टेमबर 2020 तो दोस्तों देखिए यह जो मेरी अनलिसेज रहती है यह मेरे पर्सनल लेबल है इस बैसे पर आपको ट्रेडिंग करने हैं तो आप अपने फाइनेंसल एडवाइसर के डिसकेशन से कोई भी पोजिशन क्रियेट कर सकते हैं मेरी किसी को भी बाइंग सेलिंग की सला नहीं है तो दोस्तों और बैंक निफ्टी के लिए मैं बता रहा हूं क्योंकि जो भी मेरे दोस्त बैंक निफ्टी फ्यूचर पर या बैंक निफ्टी पर आप्सन पर ट्रेडिंग करते हैं तो उनके लिए बहुत ज्यादा यूसफुल वीडियो रहने वाली है तो देखिए आप लोग क्या है कि इंडिया चाइना का वार चीड़ने वाला है तो मार्केट एकदम से क्रैस होने लगता है काफी डरा सहमा हो जाता है मार्केट या फिर बीच बीच में कुछ अनौंस्मेंट वगएर आने लगते हैं जैसा कि आज सुप्रिम कोट का भी जज्जमेंट आना था तो उसने पर जब भी आप टीवी के सामने बैठते हैं तो देखिए मैं तो उनसे बहुत ज्यादा प्रभावित नहीं हूं न्यूज चैनल वाला से क्योंकि वह क्या अपने गलत ही न्यूज फैलाते मार्केट में सब कुछ मार्केट में सही चल रहा है तो वह कुछ नेगेटिविट को फॉलो करिए अभी मैं आप लोगों को ज्यादा लेबल वगेरा भी नहीं दे पा रहा हूं क्योंकि देखिए अभी क्या है कि जहां मैं लेबल देने की सोचता हूं तो बहुत बड़ी-बड़ी मुवमेंट अच्छानक से हो जाती है तो चलिए हम एनलिस पर ध्यान देत है तो गैस देखें यह जो यह केंडिल दिख रही है आपको यह रैड इसने पूरा गेम चेंज कर दिया है मार्केट का नहीं तो अभी बैंक निफ्टी सायद नहीं तो 27,000 के आसपास होता है तो यह जो केंडिल आई है इस केंडिल की वज्जह से देखिए मार्केट काफी क अचंद नहीं आई होती है तो मार्केट करीब करीब इस लेबल को टच कर दिया होता तो अभी आड़ी काफी गैप वागेरा रह गया थे हमारे सेसन में तो अभी भी गैप रह गया है जो गैप फिल नहीं हुए है मारकेट वो फिल करने के लिए एक आत बार जरूर से रीट सब्सक्राइब जाता तो यहां पर मार्केट काफी चाप्ड का सब्सक्राइब यहां परeras करते हैं ध्य। गिंटेर मार्केट में बनती है जिससे घ्राowment और यहां पर सब्सक्राइब दिखना है तो हिसे अप्ट्रेंट के चांसे आ जाते हैं तो दीए यहां पर मंदी खत्म हो गई है ऐसा यह सिगनल माना जाता है क्योंकि यहां से बायर्स एंटर कर रहा है क्योंकि यहां पर एक सपोर्ट जोन है तो दीए सपोर्ट जोन क्या होता है सपोर्ट जोन हमारा ऐसा जोन है जहां से बा मार्केट क्रैस हो और इस सपोर्ट जोन में आया फिर मैं यहां पर यहां पर लगाता हूं तो यहां पर टेक्निकल को फॉलो करने वाले यहां पर बाइंग लेंगे तो इसलिए ऐसा माना जाता है कि अगर डोजी का यहां जाता का फॉरमेशन इस ट्येक का हो रहा है तो अगर यह आपके के मार्केट का ट्रेंड़ हो जाता है तो इस टैप से आपको दोस्तों करनी पड़ेगी कि कई चीजे मार्केट में हैं लेकिन आपको जो चीज सुटेबल है उसके अप वर्क करिए मार्केट में अब देखिए जैसा कि मैं बता रहा था कि यह गेम चेंज कर दिया है बैंक निफ्टी कर नहीं तो अभी बैंक की situation कहीं और होती तो दीए यहां पे हो सेख्ता है कि अभ फिर से मुवमेंट आए और हमें कल क्योंकि एक वीखली का दिन है कल बैंक निफ्टी के लिए तो वीखली एकस्पारी हमद कि जितने सोधे रहते हैं सब को काटने रहते हैं तो कोई selling का सोधा आहा किसी कोई कटना है किसी को Ugh सोधा कटना यहां पर कफी ज्यादा volatile हो सकता है, वार्केट काफी बड़ी बड़ी मुवंईन्ट आ सकता है, लेकिन अभी हम उग भी लास्ट इस ताइप से मुवमेंट होगी तो यह साइट बेस जोन है तो यहां पर मार्केट एक्षिल डिसाइड नहीं कर पा रहा है हर थर्षडे को जनरली यही चीज हो रही है तो आप देखिए कल हम यही उमीद करेंगे कि कल का जो थर्षडे का सेशन एक्सपायरी का विकली एक्सपायरी है तो इस सेशन पर भी हम यहीं चाहेंगे कि ऐसा ना हो और यहां से मार्केट कुछ ब्रेकाउट देके उपर क्यों निकले जैसा कि आज मार्केट ने काफी पॉ सेशन में और आघाए कि अगर मार्केट इस टाइप से रह जाता है तो फिर तो देखिए काफी बड़े-बड़े लोगों के नुकसान हो जाएंगे क्ल एक्सपायरी का सेशन और इसमें फ्राइडडे के सेशन में आएगी तो फिर हमारा जो भी नए सौधे ρाते फ्राइड गार रहते हैं एक हो जाता है तो Bhadzi को अगर को अगर करा लेधायें मुवंघूयर के सेशन में और मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि अभी काफी समय से market thursday को moment नहीं दे रहा है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कल के session में बड़ी moment आईगी क्योंकि आप इस candle को focus करिए है यह candle काफी बड़ी है तो इस candle को देखते हुँ मुझे ऐसा लग रहा है कि कल एक बड़ा सोधा हमें मिल सकता है तो चलिए आईए बैंक निफ्टी के अनलिसिस पर ध्यान देते हैं दोस्तों और हम चलते हैं फाइट मिट्स के टाइम फ्रेम पे करते हैं जो फूचर ट्रेडिंग करते हैं वह भी स्टीच को फॉलो कर सकते हैं तो आज के सेशन में हुआ क्या है मार्केट में मैंने आपको एक पोस्ट भी यहां पर करा हुआ था आप अगर अलर्ट होके ट्रेडिंग करते हैं और मेरे टेलिग्राम चैनल से स्पेशली जु पोस्ट करते रहता हूं कि भाई कैसे कैसे मोमेंट हुई थी तो मैंने आपको दोस्तों यहां पर एक आज का कॉल भी दिया हुआ था तो नहीं दिया था आप लोगों को बताया था कि भाई यह जो ट्रेंड लाइन मेंने एक बनाए हुई थी ऐसी ठीक है जी यहां इस चीज को ही फॉलो करता हूं काफी समय से तो यह जब भी यह support level को कई बार respect करता है तो वहां से एक strong support हो जाता है यानि यह strong support zone है ठीक है जी तो यहां से देखिए यह reject हुआ price फिर एक बार rejection हुआ फिर बार बार इसी level से reject हो रहा है back date पर भी यहीं से reject हुआ प्राइज तो यह सब चीजें इंपोर्टेंट हो जाती गायज एनलिस यहीं बोलती है कि यहां से मार्केट अगर इस लेबल को ब्रेक कर देता अगर यहां से एक breakout हमें नीचे की और मिल जाता तो क्योंकि यहां से बहुत ज्यादा मुवमेंट तो नहीं आती हमें पहले कुछ 100 पॉइंट की मुवमेंट बिलती फिर एकदम से मार्केट बड़ी-बड़ी कैंडिल आपको यहां पर बनाता हुआ दीख सकता तो कल के सैसम के लिए भी यही लेबल इंपोर्टेंट है मेरे कहले से 500 का लेबल था यह तो कल के सैसम में देखिए 23,000 500 के बिलो अगर मार्केट जाता है तो आप अलर्ट हो जाएंगे और 23,000 एन 480, 470 के बिलो आपको यहां पर ट्रेड डालने हैं अगर आप आपको आप्सन ट्रेडर हैं तो आप यहां पर 500 के पुट को बाई करके चल सकते हैं इमिडेटली 480 के लेबल में 500 के बिलो जैसे भी जाता है बस थोड़ा से यह देखिएगा कि अलर्ट होके आप ट्रेडिंग करेंगे यहां पर तो कि मार्केट का ट्रेंड क्या रहता है थोड़ा न्यूस बेस जादा चल रहा है जैसा कि मै नेक्स्ट टार्गेट हो जाएगा 23,300 का और इसके भी नीचे जाता है तो 23,220 का लेबल आप लोग के लिए डाउन साइट पर निगल के आएगा लेकिन देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि कल के सेशन में इतना ज्यादा इजी नहीं रहेगा मार्केट का नीचे जाना मु कुछ नेगेटिव न्यूज आ जाती है मेरी बातों पर ध्यान दीजेगा अगर कुछ नेगेटिव न्यूज आती है तो यह सब लेबल 480 के बिलो जो है 23,000 480 के बिलो एक्जेक्यूट होंगे अगर यह लेबल एक्जेक्यूट नहीं होते हैं मार्केट इतना लंबा डाउ चीजन आये मार्केट को पसंद नहीं आया और फिर इस वजह से बैंकिंग सेक्टर के लिए वो चीज़ें अच्छी नहीं है तो वहां पर मार्केट सपोर्ट लेबल को तोड़के बहुत नीचे की और जा सकता है तो यह लेबल को अध्यान रखिएगा अगर ऐसा होता है त मैं आपको बोला था कि यह ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तो यहां पर जैसे ब्रेक आउट हुआ था मैंने आपको यह सब पोस्ट करा था वहां पे स्क्रेंसवाट अपने मोबाइल के थ्रू जो इसलिए मेरे टेलिग्राम चैनल से आप जरूर से जूड़ लें डिस्क आपको बनता हुआ दिक रहा है इसके बाद फिर से मैंने एक यहां पर रेजिस्टेंस लेबल फेस किया हो था वह भी मैंने पोस्ट किया था आपको कि यहां पर भी रेजिस्टेंस एक निकल के आ रहा है दोस्तों तो अब देखिए कल के सैसन में हो क्या सकता है मार्केट प से कि ठेल लाइन ड्रॉट करने के कई टेकनिक है जो आपको यहां अच्छे लगें वो ड्रॉ ड्रॉट करके चला के चला सकते हैं दोस्तों मैंने ट्रेंड याय पर ड्रॉट कर scholarships तो यह इसफेल या हम गया सब्सक्राइब यह ट्रेंड लयैण कफी ciekstes यह जो हमारी ट्रेंड लाइन आ रही है यह तक्रीबन यही वाले रिजिस्टेंस पॉइंट की है ठीक है याने मार्केट का जो आज का डे का हाई है तो डे हाई के ऊपर निकलता है 23,000 आप लेबल चाहें तो आपने राइट करके भी रख सकते हैं और आप अपने स्क्रीन पर भी इस चीज को फॉर्मेट बना के रख सकते हैं तो 23,000 950 के अबोव मार्केट निकलता है ठीक है ठीक है और पहले कोसिस हमारी यह रहेगी कि यह 750 या 800 के पास ओपनिंग दे यहां तो इससे अच्छी बात हमारे लिए नहीं हो सकती और अगर गैप ओपनिंग बहुत ज्यादा हो जाती यहां पर मान के चलिए करीब करीब एक परसेंट ऊपर खुल जाता है मारकेट यहाने 23,100 के वह खुल जाता है तो वहां से हमारे पास ज्यादा कुछ रह नहीं जाएग 24,100 के वह खुलता है अगर तो फिर यहां पर मान के चलिए कि थोड़ा सा हमारे लिए मुसीवत है ज्यादा हम लंबे टार्गेट नहीं जाएंगे तो इसके लिए 233 233 तक 24,100 230 220 आपके लेबल हो जाएंगे हाइस्ट यहां से फिर मारकेट रिवर्स भी ले सकता है तो हम य नहीं करते हैं तो यह सब चीज़े आपको गौर करना पड़ेगा कि क्या चीज़ें आपको चाहिए मारकेट में उसके तो भी आप तयार रहेंगे हर चीज मैं इसलिए बता रहा हूं डीपली क्योंकि बैंक निफ्टी पर एक ही चीज पर हम फोकस कर रहे है तो तो यह हमार तो यहां पर सपोर्ट ले लेकर बढ़ता है उपर थोड़ा सा रेट्रेस हाता है मार्केट पहले एक नीचा आएगा फिर उपर जाए जाएगा फिर उसके बाद थोड़ा से नीचा आएगा ऐगा ऐसे मार्केट को हम ज्यादा अच्छा मालेंगे अब जैसे भी मार्केट एकडम से यहां ओपन हो गया यहां से ऊपन होगा तो फिर हो जाता है मार्केट मतलब क्रैस हो जाता है कुछ ऐसे न्यूस होगी यह सब चीजें होती हैं मार्केट में इसलिए हमें अलर्ट रहना आभी क्योंकि न्यूस को काफी ज्यादा फॉलो कर रहा है तो टेकनिकल बहुत ज्यादा वर्क तभी करेंगे जब आपके लेबल के अक्वाडिंग मार्केट खुलता है तो ट्वंटी थ्री थाउजन ट्वंटी फॉर थाउजन फिप्टी के बिलो भी अगर खुलता है तो हमारे लिए बहुत अच्छी ट्रेडिंग ऑपर्चुनिटी कल के सेसं के लिए हो सकती है यह थर्ड और सेक्टेंबर के लिए तो चलिए दोस्तों यह मैंने तीन लेबल बताए हैं और और वी उपर जाने की चांसे हैं इसमें हम बात करेंगे भी थोड़ी देर से और तो गैज आप लोग को अगर चैनल में एजुकेशनल परपस से चाहिए तो इस चैनल को थोड़ा सा आप यहां पर लाइक करें और कुछी भी कंफ्यूजन है आप लोग को तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं मुझसे और जो भी चीज़े पसंद आती हैं आपको त पूस्तों के साथ सेयर करना ना भूलें क्योंकि सेयर करने से देखिए नौलेज उनका भी बढ़ेगा आपका भी बढ़ेगा तो काफी अच्छी उनके लिए भी रहेगा और आपके लिए अच्छी बात है यहां पर सपोर्ट लेते हुए चल रहा है तो देखिए लेइन वहां प ereky बयारे सेयर किसेयां वहां में सब्सक्णैन आपके यहू बना रहता है अगर रिक्रेज्ट मैं यह 30 के लिए कि देखकarा है है दोस्तों ठीक है आप गौर करिए का इस चीज पर जो मैं बोल रहा हूं तो आपको यह दिखना है कि 300 के ऊपर जाके कैसा रियक्ट करता है यहां पर क्या उसका प्राइज एक्षन बनता है थोड़ा सा रिट्रेश्मेंट लेता है यह सब चीज़ें आप एलाट रना और फिल में टेलिग्राम चैनल पर आपको मैं पोस्ट करते रहा हूं कि मार्केट अभी ठीक ठाक चल रहा है जहां पर भी रिस्क आप लोग दिखते रहेगा वहां पर वगेरा मैं देते रहता हूं कि क्या सिच्वेशन अभी और थोड़ा सा वेट करने की आव सकता है तो देखेगा दोस्तों मैंने आपको दोनों लेवल बता हैं 500 के 23,500 के बिलो जाता है तो फिर वीकनेस आएगी मार्केट में और वो वीकनेस के काफी बड़ी हो सकती है जो कि न्यूज बेस हो सकती है तो यह देखिया कि आप कल के सेशन में काफी अच्छी मुझे लग रहा है तो 24,500 तक के टार्गेट मैंने आपको कल के सेशन के लिए य आपको मैंने लिख के बता दिया तो देखिया जो भी लेबल आएगा अगर यह ओपनिंग सही हो जाती है और 100 के उपर ओपनिंग होती है तो फिर थोड़ा सा आपको अलट होना है कि 200 से रिवर्स तो नहीं ले रहा है अगर 200 से रिवर्स ले रहा है तो फिर से यह हमें और सकता है 24,000 तक के तो इसलिए हम चाहते हैं कि थोड़ा सा यह रुक रुक के मार्केट चलेगा स्टार्टिंग में फिर एकदम से करीब करीब हमें एक बच के पंदरा मिनिट पे या दो बच के दो बचे के बाद यह मुवमेंट मिलेगी 24,500 के पास तक इसे ले के जा सकती है तो आप देखिए का यह हमारा highest level है और बहुती ज़्यादा market अगर positive हुआ तो फिर इसके बाद जो भी आपको trade करना है तो बहुत ज़्यादा सतर को कि आपको stop loss को पहले यहां रखना है फिर यहां ले आईए फिर यहां ले आईए ऐसी stop loss को trail करते हैं उपर की और चलते जा हैं तो देखिए का आपको मैं future पर भी ज्यादा level difference नहीं रहते हैं और इसमें मान के चलिए कि यह 25-30 या 40 पॉइंट या 50 पॉइंट का बहुत ज़्यादा फरक रहता है future की trading में बैंक निफ्टी future की trading में और बैंक निफ्टी spot की trading में तो आप देखिए इस spot को focus करें अगर इस spot जैसा अगर अच्छी मुमेंट दे रहा है तो बैंक निफ्टी future भी उसके recording ही work करता है तो चलिए दोस्तों आप लोग को अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगाओ तो बीच में देखिए मेरे को टाइम मिलता है मैं इस टाइप के वीडियो वगेरा फोड़ से आप लोग एजुकेशनल परपस से बनाते रहता हूं इस पेस लिए बैंक निफ्टी के लिए हैं तो जो भी बंदे एक्विटी कैस की trading करते हैं वो भी बैंक निफ्टी को follow कर सकते हैं उनको देख सकते हैं चार्ट को क्योंकि देखिए आज के आज नहीं तो कल आपको बैंक निफ्टी आप्शन फूचर पर आना ही पड़ेगा आप एक्विटी की कैस की ट्रेडिंग करके बहुत ज्यादा अच्छे ट्रेडर नहीं बन पाएंगे ठीक है आपको इंवेस् रखता है तो कमेंट सेक्षन में मुझे बता सकते हैं कि सर आज मुझे यह चीजें समझ मनी आई या वीडियो को यह व्यूव मुझे अच्छा लगा यह व्यूव अच्छा नहीं लगा यह यह नेगेटिव यू था आपका तो आप कमेंट करेगा मुझे भी देखिए दोस का तो आप सभी का बहुत बहुत धेन्वाद दें